हेलो फ्रेंट्स और वेलकम बैक टू माई चैनल क्राफिटेरिया इस क्राफ्ट की दुनिया में बहुत कुछ है बनाने के लिए और इसी में आज हम बनाएंगे एक बॉटल आर्ट जो बहुत ही यूनीक है और बहुत ही इजी तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो इस ग्लास बॉटल की जगा आप कोई भी ग्लास आर्टिकल का यूज़ कर सकते हैं चाहे वो ग्लास हो, कप हो, बोल हो, प्लेट हो या फिर कोई ग्लास कंटेनर हो आप किसी पर भी ये वर्क कर सकते हैं इस work का end result बहुत ही जादा stylish, unique और एक दम हटके होगा और आपको ज़रूर पसंद आएगा यहाँ पर मैंने sponge का use किया है पेंट करने के लिए इससे जो merging होती है colors की वो बहुत ही easily हम अचीव कर सकते हैं और बहुत ही evenly हमें tone मिल जाता है जो brush से हमें इतना easy और fine end result नहीं मिलता प्लस इसमें जो paint का use होता है वो बहुत कम quantity में होता है और जो area cover करता है वो बहुत जादा करता है उसी paint में तो इस तरह से ये bottle का paint जब सूख जाएगा तब हम उस पे अपने next step को करेंगे यहां पर मैंने use किये हैं chalk paints और contrast colors में हम use करेंगे अगर आपके पास chalk paint नहीं है तो आप acrylic paint का use कर सकते हैं और अगर आप chalk paint घर पर बनाना चाहते हैं तो please comment box में मुझे ज़रूर बताइएगा next video हम उसी पर बनाएंगे तो इस तरह सा हम कोई भी random patterns बना लेंगे और wait करेंगे इस paint को भी सूखने का अब है अब है अब है एक बात का ध्यान जरूर दें कि आप अपने next step पर तभी जाएंगे जब आपका base color या आपका जो first color है वो सूख जाएगा तभी आप अपने second color work पर जाएंगे ऐसा नहीं करने पर आपका work messy हो जाएगा आपके colors एक दूसरे में mix हो जाएंगे और आपका end result वैसा नहीं होगा जैसा आना चाहिए तो इस तरह हमारी ये bottle paint हो गई है अब हम इस पर करेंगे आगे का काम उसके लिए यहां पर मैं use कर रही हूँ ये acrylic marker pens का ये बहुत ही जादा अच्छे end results देता है easy है बहुत करने में और permanent markers है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है कि ये या तो smudge हो जाएंगे या फिर time के साथ ये फेड हो जाएंगे अगर आपके पास marker pens नहीं है तो आप brushes से भी ये designs easily draw कर सकते हैं मैंने भी brushes से ये designs बहुत बार easily draw किया है बट ये pens उनके लिए है जिने brush handling बहुत मुश्किल लगती है उन्हें लगता है कि हम pens बहुत comfortably draw कर सकते हैं बट brushes से उनको वो result नहीं मिलता तो वो लोग इन marker pens को बहुत easily use कर सकते हैं और इनका end results बहुत ही जादा कमाल का है और बिल्कुल पता नहीं चलता कि ये marker pens है और acrylic paints नहीं हैं झाल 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 तो यहां हमारा designing part complete हो गया है और अब बारी आती है अपने इस artwork को secure करने की तो अपने artwork को secure करना मत भूलिएगा उसे varnish से जरूर secure करिएगा जिससे आपके उस artwork की life बढ़ जाए ये तो कैसा लगा आपको आज का मेरा ये DIY मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा आप लाइक तो करते हैं पर कमेंट करना भूल जाते हैं आपके कमेंट भी मेरे लिए बहुत माइने रखते हैं तो प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताईएगा कि आपको य तो मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बैल बटन के आइकन को प्रेस करके रखिए तो मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में तिल देन टेक केर बाई